हलो दोस्तों कैसे हो आप सब्लोग स्टाट करते हैं आज की हमारी अगली वीडियो वीडियो नूंबर 10 अम लोगों ने लास्ट चूब देखा था वीडियो नूंबर 9 उसमें हम लोगों डिसकस किया था कि सर्थ सेंट्रल बैंक एक्चल में है क्या और हम लोगों ने कुछ से और द लोग बात करेंगे कुछ और फंक्शन्स के बारे में जो अगला फंक्शन आता है bankers bank in supervisor bankers bank अगर हम बात करें तो सब्सक्राइब commercial banks के साथ में वही relation maintain करता है जो एक commercial bank अपने customer के साथ में करता है Central bank commercial banks के साथ में वही relation maintain करेगा जो एक commercial bank अपने customers के साथ में maintain करता है इसका मतलब जैसे commercial bank deposits accept करता है customer के customers को loan देता है वैसे ही central bank भी commercial bank की deposits accept करेगा और जो उने requirements होंगी loans and advances provide करवाएगा अब sir as a supervisor क्या से काम करता है as a supervisor अगर हम बात करें central bank क्या करता है central bank regulates supervises and controls the commercial bank regulate करता है regulations provide करवाता है sir आपको कैसे काम करना है वो बताता है supervise करता है central commercial banks काम कैसे कर रहे है और commercial banks की controlling उनके हाथ में होती central bank के हाथ में इसका मतलब जब हम देखें तो sir regulation किससे related होंगे sir regulations में करता है commercial banks को मतलब central bank regulations बनाएगा rules and regulations बनाएगा किसके लिए commercial banks के लिए अब सब्सक्राइशन किससे related हो सकते sir regulation related हो सकते है commission से अगर कोई bank सोच रहा है कि sir मुझे किसी की साथ अवाल limit होना है किसी के साथ merge होना है तो उसको permission चाहिए होगी central bank की अभी हाली में आप लोगों ने देखा होगा bank of waroda ने दू बैंक के साथ मर्जर किया था तो वैसे ही अगर किसी भी bank को branch का expansion करना है कोई new branch setup करनी है तो उसके लिए कि RBI से permission लेनी पड़ेगी उसके अरावा अगर को ब्रांच को बैंक liquidate होना चाहता है तो उस bank को liquidation होने से पहले central bank की approval लेनी होगी यह तो regulation वाला point अब सर कंट्रोल कैसे exercise करेगा सर अगनी यह समझाते सर रेगुलेशन बनाया है सुपरवाइस करेगा पर सर कंट्रोलिंग कहां से आएगी बोला रहता है कि सर कंट्रोलिंग कहां से आएगी बोला रहता है कि सर कंट्रोल इस exercise by periodic inspection of books and returns filed by them यहाँ पे them मतलब commercial bank center bank क्या करेगा commercial banks का periodic inspection करवाता है periodic inspection करवाया जाएगा commercial banks का कि वो काम कैसे कर रहें और उनकी जो books of accounts है उन books of accounts को checking होती है और अगर हम बात करें तो जो control और exercise कैसे किया जाता है commercial banks की requirement रहती है कि उन commercial सारे commercial banks को आल्लिया के पास एक periodically अपने returns फाइल करवाने पड़ते हैं तो उन returns के basis पे बी control exercise होता है यहां तरहाया समझ में दो थी से देखी bankers bank commercial bank के साथ में वही relation RGI का जो commercial bank का public के साथ में supervision में देखा कि direction परेगा control करेगा regulate करेगा supervise करेगा next custodian of cash reserve point number six sir आप में से धिंबी लोगों ने video number six देखी है money creation वाली उन्हें याद होगा कि sir मैंने एक चीज बोली थी कि sir सारे commercial banks को एक legal requirement होती है कि उनके पास जो deposit सारे हैं उसका minimum percentage as a reserve side में रखे अगर आप लोगोंने नहीं देखा है तो बीडियो प्लीज जाते ही बार जरूर देखें यहां पर देखते हैं कि sir custodian of cash reserve मतलब क्या कि sir central bank क्या करता है कि सारे commercial banks का एक cash reserve अपने पास में maintaining करके रखता है sir central bank commercial bank का cash अपने पास में रख रहा है अब यह देखते क्या होता है कि sir हरे commercial bank की legal requirement होती है कि उसके पास में जो भी deposits आ रहे हैं उन deposits का certain percentage cash की form में RBI को जमा कराना जरूरी है सारे commercial bank की legal requirement है उनके पास में जो भी deposit आएगा मान लिजे एक लाग रुपे का deposit आया उस एक लाग का certain percentage मान लेते हैं सब 10% वो एक लाग का 10% सारे commercial banks को RBI के पास जमा कराना जरूरी है in the form of cash और यह जो percentage होगा यह जो percentage cash की form में RBI को जमा कराते हैं उसको बोलते हैं CRR cash reserve ratio यह जो गहें कि deposits का certain percentage RBI के पास जमा कराना है किसको commercial banks को तो यह जो certain percentage cash की form में देना है इसको क्या बोलेंगे CRR एक बार देख लेते हैं फटापर Central bank maintains cash reserves of commercial banks every commercial bank is required to maintain a certain percentage of its deposit in the form of cash with RBI यह हमने पढ़ा भी the percentage to maintain by commercial bank with RBI is known as CRR clear वह सबको पका ठीक है आगे बढ़ते हैं सब्सक्राइब letter of the last resort यह point बहुत अच्छा है अगर यह पहेंगी बहुत easy है समझे में बहुत अच्छा है देखिए सर हम लोगों को यह पता है कि सर commercial banks के पास ऐसा हो सकता है कि cash की shortage आ जाए या funds की shortage आ जाए बिल्कुल possible कि सर cash की shortage आ जाए या funds की shortage आ जा जाए है उस case में commercial banks क्या करते हैं कि अपने आसपास के जो भी दूसरे जिनके banks के साथ जिनके साथ रिरेशन है या जिनके इंके इंके इंटर डिपॉजिट्स पड़े हुए है यह commercial banks क्या करते हैं उन bank से जाके financial help मांगते हैं कि सर हम इतना इतना funds सही है अगर मान लेते हैं कि सर कोई एक commercial bank है उसको funds की requirement आ गई है और बाकी कहीं भी किसी भी source से fund arrange नहीं हो पा रहा है अगर fund की requirement है commercial bank को और funds का arrangement नहीं हो पा रहा है उस case में Central bank as a lender of last resort काम करता है मतलब जब सबात खड़े कर दे कोई पैसा देने से मना कर दे को किसी भी commercial bank को तो उस commercial bank जोली फैला सकता है किस के सामने Central bank के सामने आया समझ में Central bank बिल्कूल मदद करेगा पैसे देगा but as a loans and advances की form में देगा आया समझ में जब सबात खड़े कर दें पैसा कौन देगा Central bank और किस की form में देगा loans and advances की form में clear है एक बार देखते है क्या रूल है Central bank acts as a lender of last resort for commercial bank if commercial bank fails to meet its financial requirement from other banks then they can approach Central bank for loans and advances यहां तक समझ बाया है अब सारी loans and advances कैसे देगा Central bank Central bank does so by discounting securities and bills of exchange यह जो loans and advances का procedure होता है यह loans and advances के procedure में Central bank commercial bank की securities को discount कर देगा यह बिल्स को discount करेगा और उसी की business पे loans provide करेगा आया सब को समझ में clear यहां पर अभी आपके से किसी को कुछ no down करना है तो प्लीज एक बार no down कर लीजी देखते हैं चलिए आले बढ़ते हैं अभी तक हम लोगोंने तीन function और देखे bankers bank and supervisor क्या है custodian of cash reserve और vendor of last resort दो और functions की और बढ़ते हैं किसा central bank custodian है किसका foreign exchange reserve का central bank is a custodian of foreign exchange reserve foreign exchange आप लोगोंने सुनावा जरूर होगा foreign exchange मतलब अगर हम बात करें foreign currency की बात हो रही है RBI एक custodian है किस चीज का foreign currency का देखें क्या लिखा हुआ है Central bank maintains the foreign exchange reserves in order to promote international trade and to stabilize the exchange rate of the domestic currency Central bank अपने पास में foreign exchange reserves का एक stock अपने पास में रखता है Ayo bank एक reserve अपने पास में रखता है foreign exchange का custodian central bank अब यह रखा क्यों जाता है ताकि international trade को promote कर सके जो हमारे export import से उनको हम promote कर सके और उसके अलावा अगर कभी हमारी domestic currency की value बहुत जादा increase है बहुत जादा increase हो जाए तो इस domestic currency की value को stabilize करने के लिए इस foreign exchange reserves को maintain किया जाता है अब सर foreign exchange reserves के through कैसे हम लोग अपनी domestic currency की value कम जादा करेंगे यह हम लोग देखेंगे एक हमारे पास पूरा चेप्टर है foreign exchange का वहाँ पर हम लोग पूरा proper समझेंगे कि कैसे domestic currency की value को कम जादा किया जाता है यूजिंग foreign exchange reserves आया समझ में हमारे लिए यहां पर इतना समझता जरूरी है कि सर्थ RBI यह custodian ने foreign exchange reserves का वो अपने पास में foreign exchange रखता है in order to promote international trade and to stabilize the domestic currency value of domestic currency आया समझ में next central bank acts as a clearing agent central bank as a clearing agent काम करता है देखें बहुत easily समझ में आ जाएगा क्या बोल रहा हूं कि सर्थ हर bank का किसी ने किसी दूसरे bank के साथ में कोई ने कोई transaction जरूर होता है या तो किसी को मान लिए किसी bank से लेना होगा या किसी ने किसी bank को किसी दूसरे bank को देना होगा मतलब कोई ना कोई बैक किसी के लिए data होगा कोई ना कोई बैक किसी के लिए credit होगा अब सेंटर बैक क्या करता है सेंटर बैक के पास में हरे commercial bank का कुछ नो कुछ cash reserve का amount पड़ा है सेंटर बैक के पास में हरे commercial bank का कोई ना कोई अकाउंट open होके रखा हुआ है क्योंकि सर अगर कोई commercial bank अपना पैसा जमा कराएगा RBI के पास में तो उसका account open किया जाएगा अब जब inter bank deposits को clear करने की बात आती है मान लीजिए B.O.B का transaction SBI के साथ है SBI का PNB के साथ है PNB का मान लीजिए Canera bank के साथ है Canera का PNB और Canera का SBI के साथ है इस तरह के multiple transactions होते हैं अब इन transactions को कैसे clear किया जाए उसके लिए RBI क्या करता है book entry pass करता है जो accounts के बच्चे हैं हमको बहुत easily समझवाएगा हम लोगों ने अगर आपको द्यारत rectification entries pass करी थी last year 11th class तो उसी तरह से RBI भी क्या करता है कुछ entries पास करता है उन entries को पास करके interbank deposits interbank जो भी लेंदेन हैं वो लेंदेन क्या हो जाते हैं clear हो जाते हैं RBI as a clearing agent काम करता है सारे commercial banks के यह commercial banks के जोगी inter deposit से वो RBI clear करवाता है और क्यासे possible होता है यह by book entries और क्यों possible हो रहा है क्योंकि RBI के पास हर commercial bank का cash पढ़ा हुआ है in the form of reserve और RBI के पास हरे commercial bank का account open होके रखा हुआ है यहां तक आप सभी लोगों को clear हुआ हम लोग ने क्या देखा ठीक है next हमारा जो आने वाला lecture होगा यूं गए कि आने वाले जो 2-3 lecture होंगे हमारे most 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 important lecture आने वाले हैं उसका reason कि सर अब जो हम लोग देखेंगे वो यह देखेंगे कि सर inflation और deflation के case में RBI कैसे money की supply को control करता है using qualitative and quantitative instruments प्लीज आने वाले videos मत मिस कीजिएगा board exams में जिस तरह से money creation important था money वाले part में उसी तरह से banking वाले part में आने वाले जो 2-3 जो अगर हम बात गये videos होंगे वो बहुत जादा important होंगे प्लीज आप सभी लोगों से request है अगले 2-3 videos मिस मत कीजिएगा आया समझ में ठीक है आज के लिए बस इतना ही thank you have a good day जwnाँ क्माद करो दो र प्लीज दो क्माद करे समय में ऩपल्वड़ प्लीज इतना है झाल झाल